नमस्कार दोस्तों स्वागत एक बार फिर से आपका आजे जी कैब में फटा पट सभी विद्धार थी जुट जाईगी है भई शाबाश तो अपने एक छोटी सी क्लास के साथ दोस्तों अपने पूरा टॉपिक एक जो है छत्रियां एक्जाम में पूछी भी जाती है मेरे दोस्त तो उससे रिलेटिड बाते कर लेते हैं थोड़ी शाबाश भी एक बार सभी लाइक और शेयर करेंगे लाइक और शेयर जरूरी है सभी को राम राम गुड़ तो दोस्त मेरे इसाब से छत्रियों के लिए मैंने बहुत ही सुन्दर और शांदार नोट्स त्यार रही हैं आप इतनी छत्रियां पढ़ लेते हो तो मतलब सर आपकी मैक्सिमम जो है राजस्तान की छत्रियां हो जाएगी लेकिन मैकसिमम जो इंपोर्टेंट डिया मेरे दोस्तो वो आपकी कवर हो जाएगी सर ख्ली रेगी सभी को राम अतिवा की चत्रियां याद रखना है सर वो कहां पर राएगी सबसे सर अब है शार भार सर अभी आपने सुना होगा दोस्तों यहां पर बुंदी के अंदर बात करते हैं ये बुंदी जिले की बात करते हैं तो 84 खम्मों हाड दोस्तो इसका निर्माण का अगर बात आता तो देवा सिंग द्वारा निर्माण करवाया गया निर्माण दोस्तो देवा सिंग द्वारा करवाया गया लेकिन अगर बात करते हैं दोस्तो सासक की तो सासक दोस्तो उससे में कुन था हाड़ोती से समन्दी दोस्तो अनिरुद सिंग था उससे में सासक क्लेर है गया शाबास केसर बाग की छत्रियां दोस्तो क्षार बाग कहा है कोटा में केसर बाग कहा है सर केसर बाग की छत्रियां दोस्तों आपको मिलेगी सर बुंदी के अंदर क्षार बाग की छत्रियां दोस्तों कहा मिल रहे है कोटा तो क्षार बाग कोटा कोटा में क्षार बाग है तो केसर बाग कहा है सर बुंदी में 84 खंबे की छत्री दोस्तों कहा पर मि संत पीपा की छत्री आपको कहां पर मिलेगी सर गागरोंगड में मिलेगी गागरोंगड है कहा सर जालावाड के अंदर ठीक है तो दोस्तों यहां पर बचा सर बारा और बारा के अंदर दोस्तों अपने बात करते हैं सर थानेदार मात्थू सिंग की छत्री है सर अभी देखो सर 12 में चिपीवी चठी दोस्तों आपके सामने यहां पे आई है थानेदार नथ्थु सिंग की चत्री है संत पीपा की चत्री गागरोन गढ़ में मिलेगी सर क Okay कहिर उन्गड़ में मिलेगी 84 कि चत्री और नैस्ट उसके बाद में सर केसर भाही चत्री के अगर बात करते हैं तो यह कहाँ पर मिलेगी दोस्तों आपको बुंदी में तो एक बार इसको द्वारा से रिपीट कर लेते हैं कोटा में एक शार बाग तो केसर बाग कहा है बुंदी में याद हो जाएगा साथ साथ मेरे साथ साथ बोलते रहें कोड़टा में एक शार वाग तो केसर भाग का है बुंदी में 84 खंबोंगी च्छत्री बुंदी में नेक्स्ट बरतपूर संभाग, बरतपूर संभाग में दोस्तों आपने बयाना का दुर्ग सुनाओगा, बरतपूर जिले के अंदर बयाना, तो बयाना बरतपूर से संबंदी, दोस्तों अगर अपने बात करते हैं, तो सर अकबर की छत्री आती है, अकबर की छत्री आती है, खांडे राव होलकर की चत्री दोस्तों खांडे राव होलकर है तो यह मराठा है सर याद रखना सर बर्तपूर के अंदर खांडे राव होलकर की चत्री मिलेगी और नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर मिलेगी सर अकबर की चत्री मिलेगी मेरे दोस्त याद रखना अकबर का किला है जो की ऐसमेर में बना हुआ है मैगजिन फोर्ट के नाम जाला जाता है अकबर की छतरी कहाँ पर मिलेगी सर बयाना में मिलेगी क कiset कैसे अपने बात यहां पर माया कह रहांCAב болू अदूरी छक्टरि है मेरे दोस्त लेकिन अधूरी कहानी भी रह जा ती दोस्तो दियान रहना अपने पत्ती सांगा की याद में च्टरि बनवा रही थी रंथंबुर में लेकिन क्या हो गया करमावती में जोहर कर लिया दोस्त यानिKE वो च्छतरी बाद में किसे बनवाने को बनवा सकते थे लेकिन आपके लिए प्यूनिक कॉश्टन भी तो ट्यार करता रहता था ना तो वो अधूरी छोट दी सर बीच में तो आज उसको इतिहास में किस नाम से जाना जाता है दोस्ता अधूरी च्छतरी तो कर्मावती दोरा निर्मार दोस्तों किसकी याद में करवाया गया सांगा की याद में सांगा की याद में निर्मार करवाया गया दोस्तों ठीक है अब दोस्तों आपको कुछ आप जाएगा सांगा की च्छतरी कहां पर बनिए तो सांगा की च्छतरी जो है दोस्तों आपको मिलेगी सर मांड तो यह सांगा की चत्री से आजेगी सर बतीस खमों की चत्री दोस्तों मैं आपको बता देता हूं इसे न्याय की चत्री सर क्या बोलते हैं इसे न्याय की चत्री भी कहा जाता है सर ये भी कहा मिलेगी आपको रंधम गोर में मिलेगी और इसका निर्मान जो करवाया था दोस्त क्योंकि दोस्तो हमीर यहाँ पर बेटकर न्याय किया करता था मेरे दोस्त बट्तीस खमों कि छत्री का या थो सऌफ़ेना कियों करवाया क्योंकि सर जैतर सिंग का जो काल रहता ना दोस्ता ञORA siya यानी कि सब्ससक्राइब के लिए 32 कषटरी का निर्मान करवाया दोस्तों में करो दोस्ता hero की दोस्तों दोस्तों के केला देवी के मंदीर का निर्मान याद रखो सर गोपाल सिंग यादव ने करवाया था तो गोपाल सिंग यादव की छत्री कहा मिलेगी करोली में मिलेगी दूसरा दोस्तो जो केला देवी का मंदीर है ना उसके सामने है सर बहुरा बगत की छत्री बहुरा संपर्दाय गलिय इडिया लगा सकते हो, क्लियर है गया, शाबाश, वेरी गुड, हाँ, एमेद शागे आकर्मन पर मिस्त्री भाग रहे थे, हाँ, तो सही है तो सर, मिस्त्री जो है, वो सर, शांत सभाव के आदमी लगे वे थे, सर, उन्होंने देखा भी, सर, कर्मावती नहीं रही, तो कर्मा इस इन-फोर्ट सर, एकहांपर है, अजमेर में, नेक्स सर, खांडेरा वोलकर किया, निकी, मराठे की चटरी दोस्तों, यहाँ पर बनी वे, खांडेराव की, नेक्स्ट, दूरी चटरी रनधंबोर में है, दोस्तों, याद रखना जिसका नहीमान, सर कर्मावती ने करवाय तो पर रोली में केला देवी को याद रखू केला देवी के मंदिर कान निमान गोपाल सिंग यादव ने कर वाया तो गोपाल सिंग 59 डो चत्रि इBoy Karl कि भीकानेर दौस्तों संबाद के अंदर आपको मैं बता देता हूं अ行了 writing to सासर थे, उसका पुप्तर था दलपत सिंग, कौन था सर, दलपत सिंग को उत्तरा दिकारी गोशित किया, लेकिन वो जहांगीर को पसंद नहीं था आदमी, अब जहांगीर ने क्या किया सर, दलपत सिंग को सासक बना दिया, अब सूर सिंग को सासक बना दिया, दलपत सिंग को दोस्तो राव जेटसी की, प्योंकि दोस्तो उस समय जो है, ये वाला छेतर जो है, कंपलीट हुआ करता था एक साथ सर बीका नेर सासल में आता था ये, है ना तो सर राव जेटसी की चत्री लेकिन वर्तमान में ये कहां पर आती है, कौन से जिले में आती है, हनुमान गड़ स समंधित आती है, दोस्तो यहां पर आपने सुना ओगा देव कुंट, सबसे पुरानी चत्री कंल्यान सुख काल्यान सिंग में यहां पर, कल्यान सिंग की चत्री बनी है, और LP टेस्टी टॉरी की चत्री दोस्तो आपको बता ओगा, सर 1919 में मर्तिव होती है 1919 में मर्तिवी और इस शत्री का निर्माण अगर आपसे पूछ लिया जाए तो महाराजा गंगा सिंफ न करता है करदा मेरे दोस्तों आपको तो दो जिलों से संबंधित त्याद रखना इसर रह जाएगा कोई दिक्कत नहीं है सासु इसके बाद में संभाग आएगा दोस्तों अपने पास में अजर मेर संभाग अंदर के अंदर अपने बात करते हैं देए गोर से पहले सबसे पहले देखिए नागोर जी ले की बात कर लेते हैं अमर सिंग राठोर दोस्तों जिसे कटार का धनी कहा जाता है मृत्यू दोस्तों लाल किले में होती है लेकिन सब छत्री कहा पर बनी हुई है यह बनी हुई है नागोर में लेकिन दोस्तों याद रखीग मरवा दिया था किसको Amar Singh र flips आण सर कुछ बुरा वला क्या दिया होगा तेरी गरल फ्रेंड जो है मैं ने देखी आँ पशन्द नहीं आया होगा और अमर सिंग ने सर उडदी खोपड़ी अब लाचा गुजरी की छत्री दोस्तों यह लाचा गुजरी किससे समंधित आती है आप सभी को पता है दोस्तों लाचा गुजरी जो है वो तेजा जी की धरम बहिन सर तेजा जी की धरम बहिन अब बच्चे यह सोचते हैं भी सर तेजा जी की धरम बहिन जो थी वो पेमल की स यही सर लाच्छा गुजरी की छत्री जो है वो नागोर में याद रखने है आपको दोस्त क्लियर है क्या शाबाश अब नेक्स्ट दोस्तों आया अजमेर अजमेर के अंदर दोस्तों अपने बात करते हैं ज्यादा कुछ नहीं है लेकिन सर यहां पर एक शब्द याद रखना हैं अंटेडा की छत्रियां अब देखो सर 'Sakapp क्षार अभागी चत्रियां आपने का पर पड़ी है क्जार वाग की चत्रियां कोटा में के-सर वह पढ़र की पड़ी ती गुंदी में अब रसिया कुंडों में फसगी दोस्तों याद रखिएगा तो नवाबों की नगरी में फसगी रजिया तो रसिया जो है वो दोस्तों कहा पर जा फसी है नवाबों की नगरी और नवाबों की नगरी किसे कहा जाता है मेरे दोस्त टॉंक को कहा जाता है अगर आप क्लास पसं अब इसमें बोला गया है मेरे दोस्त इसमें क्या बोला है दूसरों की प्रेम कहानी की बात करते रहा करो कभी अपनी भी बात कर लिया करो अपनी भी कौन सी प्रेम कहानी चल रही है मेरे कुछ समझ नहीं आ रहा मैं तो इस किताबों से निकल नहीं पा रहा हां किताबों के सा स tremendous maharadließen scindhyaya maharadzeni scindhyaya hun marble society याद रखिएगा वह आ रही था वह स्थथ गंगापुरा नामकसितान पेलवाड़ा के अंदर वहां पर दोस्तूर की मृत्य हो जलती है तो वा पर महारद pioneers ind pursuit सिंधिया दोस्तों क्या किया घया था suchen जहती बनवादी तो दो अभ्यान था माराना प्रताप के लिए जगनात पच्छवा को वेजा था भारमल का वेटा है दोस्तों जिसकी 32 खंबों की चत्री दोस्त कितने खंबों की चत्री है यह यहाँ पर 32 खंबों की चत्री देख लीजेगा यह 32 खंबों की चत्री है दोस्तों जो की मांडलगट भी इने आपको संगा ता माराना संगहा का शोमाने मीट्टर सिंग की क्षत्री रोगनात में मिलेगी तो जहाँ पर इंपोर्टेंट उतनुन्स सागा-प्रिम्वांड की श्रेटर चेरी अर्मस्ट बोर्टेंट है स्टेंक फील वाध के अंदर that शाबाश, समझ आ रहा आपको, दोस्तों आप इसकी PDF राप्ट करना चाहते हो, दोस्तों तो सीधा सीधा समझ आपको बता देता option, टेलिग्राम जोइन कर लो, अजय जी के अब नाम से विदाउट स्पेस के टेलिग्राम पर टाइप करोगे, आपको मिल जाएगा सर, टेलिग बुलाते हैं इनको, आहड की चत्रियां जो है सर, इन्हें क्या बुलाते हैं, महासतियां बुलाते हैं सर, महासतियां दोस्तों याद रखिएगा मेवाड के महराणाओं का, मेवाड के, महराणाओं का, सम्शान गाट कहलाता है सर, याद रखिएगा, ठीक है, तो मेवाड क महारणाओं का समसानगाट किसे का आ जाता है महासतियां का टीला अलग है दोस्तों बाग और सब्वेता से संबंदीत आता है महासतियां का टीला अलग है महासतियांस्तान दोस्तों मेवार से संबंदीत आता है सर क्लेर है गया शाबास नेक्स इसके बाद में दोस्तों याद रखीगा महारणा उदे सिंग की चत्री आ जाएगी सर और नटनी का चबूत्रा आ जाएगा नटनी का चबूत्रा दोस्तों कौन सी जील के किनारे पिछोला जील के किनारे सर पिछोला जील के किनारे यह भी कहा पर आ जाईगा तो यह उद्धेपुर से समंदित होंगे clear, very good, next इसके बाद में दोस्तों आपको मिलेगी सर चितोड में, अब चितोड के अंदर, चितोड कड़ है सर, चितोड कड़ के अंदर में आपको बता देता हूं सर संत रवीदास जी की छत्री का मिलेगी, चार खंबों की छत्री है दोस्तों, सबसे पहला पॉर्ण तो यह सर चार खंबों की छत्री है सर यह, ठीक है मीरा मंदिर के निकट बनी हुए है, दोस्तों मीरा भाई ने शादी के पशात गुरु बनाया कि इसको रवीदास जी को, जैमल वे कल्ला राठोड की छत्री दोस्तों बहरुं पॉल पर बनी हुए है, चितोड की कौन से पॉल पर द पटवन पोल या पाड़न पोल के नम से जाना जाता है इसे, और शिंगार चमरी का निर्मान दोस्तों किसने करवाया था सर, किसने वेलाक या वेल का द्वाला करवाया गया, चार खंबों पर निर्मान दोस्तों छत्री है, जो कि जेन भगवान शांतीनात को समर्पित है, जहां पर दोस्तों किस का विवा हुआ था सर, कुमबा की पुत्री रमा भाई का विवा हुआ था, वो कहां पर वह था, शिंगार चंवरी, शिंगार चोकी कहा है महरानगड में, शिंगार चंवरी कहा है चितोड में, शिंगार चोकी कहा है सर, महरानगड में, तो यह चितो दोस्तों चेटक की छत्री जो आपको कहां पर मिलेगी सर बली चारास समन में मिलेगी सर कहां पर मिलेगी बली चारास समन में मिलेगी तो यह उद्यपूर संभाग की छत्री है मेरे दोस्त क्या आपको यह वे पसंद आया गया च्छत्री याद करने का वे पसंद आया गया और आइटिंक आपको लग रहा होगा है सर छत्री जो ए धिकांस था हमें जो है थोड़ी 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 पकड़ में आने लगी है दोस्तों आप इसको पांसात बार जो है और देखोगे और पढ़ोगे न तो 101% आपको यह ड़न हो जाएगी सर्थ साबास नेट्स कॉशन जैपूर संभाग की चत्रियां दोस्त जैपूर संभाग की चत्रियां में जाओगे तो जैपूर में दोस्तों गेट और की चत्रियां मिलेगी देवी कुंड की चत्रियां कहां पर मिली दोस्तों आपको बिकानेर में किशारबाद की कोटा में केसरबा की बुंदी में देवी कुंड की काम मिल रही है दोस्तों बीकानेर में अंतेडा की छत्री दोस्तों काम पर मिल रही है आपको बदनोर की छत्रिया बीलवाडा में तो अंतेडा की दोस्तों अजमेर में मिल रही है ठीक है तो यहां पर मैं आपको बात बता देता हूँ में दिया ता इस रिस्म को दोस्तों गुसाईयों की चत्री दोस्तों बहुत ही छुपा हुआ प्रशन ऐसे। कि छत्री आपको जैपूर में मिलेगी सर। क्लेयर साबस। कुसम जी क्या शांदार लिख रहे हैं यार। साबस। जो तुम को तुम को पसंद वही बात कहेंगे आप लड़की को किताब को हम भी किताब कहेंगे। धे के अंदर आपने बात करते हैं सर। जोगी दास की चत्री उद्य पुर्वाटी जुन जुनु में दोस्तों आपने एक देवी पड़ी होगी सिकराए माता का प्रिवर्थी तना में शकमभी माता सर। देनवाल जाती की कुल देवी है सर सिक्राई माता हुद्य पुर्वाटी जुन जुनु में अब यहां पर दोस्तों यह प्रशनम ज्यादा प्रभावी रहता है मैं आपको बता देता हूँ रामदत गोईनका की चत्री दोस्तों आपको कहां पर मिलेगी डूंड लोद में मिलेगी सर कहां मिलेगी डूंड लोद में तो रामदत गोईनका की चत्री दोस्तों गूंड लोद डूंड लोद कहा है सर जुन जुनु में बना हुए दोस्तों याद रखना कि गोईनका की च चत्रे पूछी चाती है teame year i'm walking आपट्रातर में च्छातर अपको मिलें सबसे पहले तो सरसी खंब की चत्र अब अशी खंब की चत्री का निर्मान को एक दोड़े संग मरमर से डिर्मित दोस्तों लगए कर ऑफी लें बनेशी ने इन उनने के लिए खत्री के लिएन निमानल करवाया गया दोड़ें आप्ल नेक्स्ट, पार मिलेगी दोस्तों दोसा में मिलेगी सर का मिलेगी दोसा में मिलेगी और आप जब सीकर में जाओगे तो दोस्तों यहां पर आपको भी पता है सर राम गोपाल कोटार की छत्रिया जो है आपको यहां पर देखने को मिलेगी सर सीकर से समंधित सर नेक्स्ट चांद सिक की छत्री दोस्तो बनेडी सीकर में मिलेगी तो सेट राम गोपाल वाली दोस्तो यह याद रखिएगा पोडार की जो है छत्री जो है वो आपको कहां पर मिलेगी सीकर से समझनित मिलेगी सर क्लेर शाबाश तो I think आपको यहां तक समझ में आ रहा होगा तो जितने भी बच्चे जूड़ रहे है सबसे पहले तुम आपको यह कहूँगा भी आप सभी का स्वागत है दूसरा पूम दोस्तों आप like and share किये बिना जो एक लास से जा रहे हो मतलब सर मेरे काम में कोई कम ही रही है तो यह चीज़ है मैंने मेरी तरफ से पूरा एफ़ाट किया सर बहुत ही सुन्दर व्यू दिया है ताकि आप असान तरीके से महत्तपुन महत्तपुन छत्रियां जो है एक्जाम के लिए याद कर सको बढ़िया बढ़िया बही आप बताईए जोधपुर संभाग जोधपुर संभाग में दोस्तो आप जोधपुर में जा हुए तो आपको सर महरानगड में काफी सारी चत्रियां मिलेगी महरानगड दुरुकी तलहट्टी में जस्वन्त थड़ा बना हुआ है जिसको दोस्टों मारवाड का ताज महल बोलते हैा उन्निस्सोचैस्वी के अंदर ज़स्वन शंग के पुत्र थे सरदार सिंग, सरदार सिंग न दोस्टों इस चत्री का निमान करवाया था उसके पश्यात दोस्टों जितने भी सासक हुए जोदपुर के उनके सब की चत्रियां जो आपको कहा पर मिलेगी सर यह जस्वन थड़ा मिलेगी तो जस्वन थड़ा को कहा जाता है सर महरांगड में निवासित राठोडों का सम्शान घाट बोला जाता है सर क्या बोला जाता है सम्शान घाट बोला जाता है मामा भांजा की चत्री दन्ना कि चत्रियां नेक्स जस्वन्त मामा भांजा कि चत्र चेरसिंग Studios च्री मंदोर साइड чисले जाओ सरं पंच कंड से लिए उप स्वफ में Emot और अहाडा हिंगोला की चत्री दोस्त मेरे इसाब से सर ये आगे वाले प्रशन जो है वो पूछया जा सकता है अहाडा हिंगोला की चत्री दोस्त आपको कहाँ पर मिलेगी जोदपूर में मिलेगी I think सर ये प्रशन जो है वहाँ भी हो सकता है सर एक्जाम में गुड अब नहीं दिक्कत आएगी चत्रियां जो है आपकी इतनी पढ़ लोगे तो क्लियर हो जाएगी हवेलियों के बारे में क्लास भी ले आएंगे मेरे दोस्त गुड नेक्स्ट इसके बार में दोस्तों अपने बात करते हैं जेसल मेर में जेसल मेर में दोस्तों बड़ा बाकी चत्रियां आगी अगी खेसर बाकी चत्रियां बुंदी में ख्षार बाकी कोटा में अंतेडा की अजमेर में देवी कुंड की बीकानेर में अब कौन सी आगी, बडावाग के चतरियां, बडावाग के चतरियां, कहा रही है, जेसल मेर मेर इंटीयादी है, मुमल ने, जो पाली उर पाली मेकस्तान, सारं, सारं की पहाड़ियां, दोस्तो याद रखना, जिना पर अंतिम समय विताया था, सर किसने बिताया था ध्यान रखियेगा राव चंदरसिंव मारवाड की चچतरी जल्दी से कमेंट कीजेए वए सभी बच्चे अमन्दीब कह रहे है सर, सर जी 70% मैटर जो है आपकी क्लास में ही याद हो जाता है, बहुत बहुत धन्यवाद भी, आपने मेरे अफर्ट को यहां तक पहुंचाया, तो दोस्ते यहां पर आपको सारी छत्रियां एक साथ मिल गई, जोदपूर की, जोदपूर में सर जस्वन सारी बता दी है, और जितने भी विद्यारती मेरे चैनल पर नहें जूड रहे है, मैं उनको इस बात कहूंगा, आप डेली क्लास को जोईन करो, आपको 101% गरंटी के साथ कहता हूं, सर इन क्लासों से बहुत फाइदा मिलेगा, जहां पर सिधी बात नो बकवास होती है, मेरे दोस्त, जितना मैं आपको बता रहा हूं, देखो, एक टीचर है न, कभी इसको पढ़ोगे, तो वो याद हो, जिदेखो, पढ़ोगे, यानि कि महनत तो खुद को करनी पड़ेगी, एक डॉक्टर होता है, दोस्तों, वो स्वस्त रहना, वो नहीं सिखा सकता, वो स्वस्त नहीं रख सकता आपको, आपको उसके मारत दर्शक पे चलना पड़ेगा, कुछ नहीं कर सकता, मेरे दोस्त, ठीक है, आपको ये समझ में आ चुका होगा, बिल्कुल, और इसकी पीडिया प्राप्ट करने के लिए, दोस्तों, टेलिग्राम को जोइन कर लीजिएगा, नेक्स्ट प्रकल, फिर मिलना है, आपको सर, इसी टाइम, यानि कि सवा नो बज का, प्लेयर है क्या, सबस्त, तो नेक्स्ट मिलेंगे अपने कलगी क्लास में, आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, हसते रहिए, मुस्कराते रहिए, बने रहीगा, आजजी के साथ, धन्यवाद दोस्त,